पारशिवनी के समीप ग्राम काळपाटा के पेंच नदी में बाबूवाड़ा निवासी युवक अरविंद कैलाश राउत, उम्र 19 साल, जिसकी नदी में डूबकर मौत हो चुकी है। अरविंद अपने साथियों के साथ दौड़ लगाने गया था। दौड़ होने के पश्चात साथियों के साथ नदी में नहाने गए। अरविंद भी नदी के पानी में तैरने गया। उस समय पानी का अंदेशा नहीं होने से और उसी जगह डो होने से पानी अधिक था, जो अरविंद पानी की गहराई में डूबता गया। साथियों को अरविंद डूबते हुए दिखा, पर पानी की गहराई अधिक होने से अरविंद पानी में डूबता गया। अरविंद पानी के बाहर नहीं आ सका। वैसे भी अरविंद को पानी में तैरना नहीं आने से वह पानी में डूबने से अरविंद की मृत्यु होने की घटना बुधवार की सुबह छह बजे हुई है। बाबुरवाड़ा के युवक कई दिनों से पुलिस की भर्ती के लिए रनिंग कर रहे थे। रोज सुबह युवक दौड़ लगाने के लिए रास्ते से दौड़ लगाने का सिलसिला शुरू था, लेकिन आज कालापाटा ग्राम की तरफ बहती पेंच नदी के किनारे रेत में दौड़ लगाने आए और दौड़ लगाने के बाद थके हारे होने से नदी के किनारे पानी कम होने से वहां पर नहाने के लिए गए, पर जिस पानी कम होने का अंदेशा था, वहीं पर पानी की गहराई थी जो इन युवकों को दिखाई नहीं दी। वहीं अरविंद तैरने गया, वहां पर पानी अधिक गहरा था, पर पानी में तैरना नहीं आने से वह पानी के डोह के अंदर गया, जो बाहर नहीं आने से दर्दनाक उसकी मौत हो गई। परिवार और ग्राम बाबुरवाड़ा में शोक की लहर फैल गई है। वहीं पारशिवनी पुलिस विभाग को घटना की जानकारी मिलते ही तुरंत पारशिवनी पुलिस उपनिरीक्षक ज्ञानोबा परनाटे, पुलिस उपनिरीक्षक नीलेश गोहने, पुलिस बासुड़े और उनके साथ ही पुलिस कर्मचारी कोठेकर घटनास्थल पर नदी के पानी में शव की खोजबीन की गई। वहीं कुछ देर बाद अरविंद का शव पानी से बाहर स्थानिक मछुआरों की मदद से निकाला गया। मृतक अरविंद का शव पारशिवनी ग्रामीण अस्पताल पोस्टमार्टम के लिए ले जाया गया। वहीं आगे की जांच पारशिवनी पुलिस कर रही है। INBCN news के लिए पारशिवनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।